आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hi friends, तो आज का हमारा क्वेश्चन है coconut मिल्क और coconut water is widely used in tissue culture because it contains. Okay, तो मतलब coconut मिल्क या फिर जो coconut water है वो हम वाइडली यूज करते हैं किस लिए ना, tissue culture के लिए। Because क्यों, मतलब इसमें क्या होता है कि हम tissue culture के लिए यूज करते हैं वो हम लोगों को बोलना होगा। सो बेसिकली जो coconut मिल्क होता है या फिर जो coconut water होता है, coconut मिल्क या फिर जो वाटर होता है, ये क्या होता है ना, it is rich in cytokinin. Okay, cytokinin में रिच होता है, मतलब बहुत सारा साइटोकाइनिन प्रेजेंट होता है, ठीक है। अभी ये जो साइटोकाइनिन जो होता है ना, ये जो साइटोकाइनिन होता है ये क्या है ना, ये एक फाइटो हार्मोन है या फिर एक प्लांट हार्मोन है। ओके, साइटोकाइनिन ये क्या है ना, ये एक फाइटो हार्मोन है, ठीक है। और साइटोकाइनिन का अगर हम फंक्शन देखें तो ये क्या करता है ना, it is a hormone जो कि प्रमोट करते हैं cell division in plant roots and shoots and the growth of buds. Okay, so ये क्या करते हैं ना, ये प्रमोट करते हैं सेल डिवीजन, सेल डिवीजन कहाँ पर ना, प्लांट के रूट्स में। Okay, in plant roots and shoot में भी ये प्रमोट करते हैं cell division and also it promotes the growth of buds. Okay, so that's why जो साइटो मतलब coconut मिल्क होता है या फिर जो coconut water होता है वो हम tissue culture में यूज करते हैं, क्योंकि tissue culture में तो वही होता है ना कि प्लांट को ग्रो करते हैं कल्चर मीडियम में। सो साइटोकाइनिन जो होता है, साइटोकाइनिन सेल डिवीजन को प्रमोट करते हैं प्लांट के रूट्स और शूट्स में, और ग्रोथ बर्ड्स का जो ग्रोथ होता है वो भी प्रमोट करते हैं। सो दैट्स वाई हम मिल्क और वाटर को वाइडली यूज करते हैं tissue culture में। ओके, सो अगर हम ऑप्शंस देखें तो फर्स्ट ऑप्शन में है ऑक्सिन, तो ऑक्सिन तो नहीं होता है। फिर है इथिलीन, इथिलीन भी नहीं होता है। फिर थर्ड में है साइटोकाइनिन जो कि हो जाएगा हमारा करेक्ट आंसर। फिर फोर्थ में है जिब्बेलिन, जिब्बेलिन भी नहीं होता है, ठीक है। सो हम लोगों का करेक्ट सॉल्यूशन क्या हो जाएगा ना, option 3। So thank you friends for watching this video.
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।